Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. तो आज का मेरा जो टॉपिक है वो थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का है। वो इस बात पे बेस्ड है कि स्टूडेंट लोग की जो लाइफ है वो GATE के एग्ज़ाम से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। थोड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है क्योंकि अभी GATE का एग्ज़ाम की जो डेट है वो GATE के एग्ज़ाम जिस दिन होने वाला उसी दिन होने वाला है। आईआईटी एडमिट कार्ड वगैरह इशू कर दी मेरे अंदाज से, या कल कल मंडे है तो कल से इशू होने वाला है। मेरा बस इतना है कि अभी का जो टाइम है वो टाइम जो है वो टोटली डिफरेंट टाइम है। एक स्टूडेंट का जो माइंड सेटअप है वो डिफरेंट है। और मेरे को ऐसा लगता है कि एक महीने को एक महीने डिले करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, एक महीने एग्ज़ाम को डिले करना चाहिए था। ठीक है, इसमें दो ओपिनियन हो सकते हैं। पहला ओपिनियन कि यस सर करना ही चाहिए था सर, दूसरा ओपिनियन सर क्यों करना चाहिए सर, उससे थोड़ी कुछ फ़र्क पड़ेगा। नहीं, फ़र्क कैसे नहीं पड़ेगा? <coughs> फ़र्क इस बात से पड़ता है कि अभी बहुत सारे लोगों को कोरोना हुआ है ऑलरेडी, कोरोना कुछ लोगों को हो चुका है, जो स्टूडेंट कैटेगरी उनको कोरोना है या घर में कोरोना है। ओवरऑल जो सिचुएशन है हमारे अभी सोसाइटी की वो थोड़ी सी आ, है कोरोनामयी है, जिसमें कोरोना हर जगह देखने को मिल रहा है। ठीक है, ज़्यादा डेंजरस नहीं है, फीवर वाला पार्ट है, लेकिन फिर भी फाइव टू सिक्स डेज़ का तो एक पूरा प्रोसेस है। फाइव टू सिक्स डेज़ आपको मेडिसिन लेना पड़ता है। <coughs> मैं ऐसा क्यों बोल पा रहा हूँ? बिकॉज uh, मैं खुद कोरोना पॉजिटिव हूँ, ठीक है, और uh, लगभग मेरा हो गया चार पाँच दिन, चार दिन हो गया मेरे को, मेरी मेडिसिन चली रही है। ठीक है, मैं एक पॉजिटिव पर्सन हूँ, पॉजिटिव थॉट के साथ रहना पसंद करता हूँ। तो जस्ट मेरे को लगा कि मैं अपने गार्डन में एक सूट रखता हूँ, बोला आइसोलेशन के साथ में, तो मैं सूट रखा और आ, पूरे लोगों को मेरे को लगा कि जस्ट मैं लोगों को फील फैक्टर भी समझता हूँ। मैं खुद कोरोना पॉजिटिव हूँ, अभी अभी मैं नेगेटिव नहीं हुआ हूँ, तो मैं खुद जानता हूँ, ठीक है अभी का, लेकिन ठीक है अभी five days six days seven days अगर आप टेम्परेचर है और फिर उसके बाद फिर से टेस्ट कराओगे तो चीज़ें उतनी टफ नहीं है। लेकिन फिर भी कोरोना के टाइम पे GATE का एग्ज़ाम जब होते रहेगा फरवरी में, तो उस समय और भी पीक पे होगा। मेरे को लगता है कि कम से कम तीस से चालीस हज़ार स्टूडेंट ऐसे होंगे जिस समय उनको कोरोना हो हुआ रहेगा GATE के एग्ज़ाम के जोन के समय में। तो आईआईटी को क्लियर करना चाहिए कि जिनको कोरोना होगा तो या तो आप अगर गाइडलाइंस क्लियर नहीं करेंगे तो नहीं बताएंगे कि कोरोना है करके, एक मेडिसिन खाएंगे और एग्ज़ाम देने आ जाएंगे। बिल्कुल ये सीधी सी बात है, सोच के देखिए आप, किसी को कोरोना अगर है और अगर आप बोलोगे कि जिसको कोरोना है उसको एग्ज़ाम नहीं देने देंगे सपोज़, तो होगा क्या? होगा ये कि वो एग्ज़ाम देने जाएगा, उन्हीं लोगों के बीच में पूरा एग्ज़ाम देगा। कैसे चेक कर लोगे आप? थोड़ी आर टी पी सी आर सुबह सुबह कर लोगे और एक घंटे के अंदर पता चल जाएगा। नहीं पता चल जाएगा। अगर वो पैरासीटामोल खा के अगर मॉर्निंग में एग्जाम देगा तो उसको टेम्परेचर भी नहीं दिखेगा, यकीन मानिए। ऐसा कोई मशीन नहीं इंडिया के पास में कि, या किसी के पास भी नहीं होगा कि तुरंत के तुरंत पता कर ले कि ये कोरोना पॉजिटिव है नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
तो मेरे को लगता है कि कुछ प्रोटोकॉल का केयर करना चाहिए या फिर जिन लोगों को कोरोना है उनके लिए एग्ज़ाम अलग से कंडक्ट करवाना चाहिए। अब क्वेश्चन इज़ दैट कि अलग से कंडक्ट कैसे होगा सर एग्ज़ाम, क्योंकि ये भी ये भी आसान नहीं है, सच बात है कि पेपर एक ही पेपर बनाना टफ होता है, उसमें भी चार पांच क्वेश्चन मिस्टेक हो जाते हैं, तो फिर से पेपर बनाना मतलब ये तो बहुत बड़ा हो जाएगा, बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। बिग बड़ी चीज़ नहीं है लेकिन फिर भी बिग चीज़ हो जाएगी, क्योंकि आ, पेपर आप जानते ही हो कि इतना आसान नहीं होता है, फिर डिफरेंसेस आने जाएंगे कि दोनों पेपर सेम स्टाइल के तो हो नहीं सकते। तो अगर पचास हज़ार लोगों को कोरोना है उस समय में जिस समय पेपर हो रहा है और उनके लिए पेपर अलग से एंगेज कराया जाए, मेरे को लगता नहीं कि ऐसा कराएंगे। एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि कोरोना किसी को है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि अभी सिचुएशन में देखो मैं अभी आप लोगों से बात कर रहा हूँ, कोरोना है मेरे को, इसलिए मैं अभी एनालॉग सर्किट का अभी जो डोपामिन ले रहा था उसको मेरे को ब्रेक करना पड़ा, क्योंकि ऑफिस वगैरह में आता और फिर कोरोना वैसे इंडिया में लोग इतना डरते कोरोना को लेके कि ऑफिस में जैसे एंट्री मारता लोग डिस्टेंस बनाते जाते, लोग गायब होते जाते उस जगह से। तो मेरे को लगा कि ठीक है थोड़ा सा रेस्ट कर लिया जाए घर पे। तो अभी रेस्ट मोड में ही हूँ मैं, बोर हो रहा था घर पे, तो मेरे को लगा कि आप लोगों से बात करते ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो स्टूडेंट लोग ज़्यादा आप वरी मत करें, आप अपनी प्रिपरेशन करते रहे। मेरे को लगता है कि आईआईटी इसको डिले तो करना चाहती थी, लेकिन मैं जैसा बताया था अपने वीडियो में पहले भी कि डिले इसलिए करना भी उनके लिए हो सकता है टफ हो रहा हो, क्योंकि इलेक्शन है यूपी का, और यूपी का इलेक्शन किसी भी कीमत पे होगा, चाहे कितने भी लोगों को कोरोना हो जाए, क्योंकि डिले होने से उनको लॉस होगा। जितना डिले होगा उतना ही उनकी पॉसिबिलिटी कम होती जाएगी, वोट जो शेयरिंग है उनका कम होते जाएगा, तो इसलिए उनको एनी हाउ चाहिए। तो ये पूरे इंडिया को मैसेज भी गया होगा हर आईआईटी को कि कोई भी एग्ज़ाम अभी आप डिले ना करें, बिकॉज अगर आप डिले करोगे तो लोगों का क्वेश्चन आ जाएगा कि फिर इलेक्शन क्यों डिले नहीं हो रहा है करके। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। मेरे को लगता है कि आईआईटी इस बारे में सोच रही होगी, ऐसा नहीं है कि सोच नहीं रही होगी, बैठ के मीटिंग कर रही होगी कि जिनको कोरोना होगा तो उनको अब मेरे को लगता है सेंटर में उनको एक अलग से रूम देना चाहिए जहाँ पे कि कोरोना पॉजिटिव वाले लोग एग्जाम दे सके। और corona positive is very normal thing, high fever और यही सब चीज़ें हैं, और डिपेंड करता है कि आपका सी आर टी रिपोर्ट कितना है, ठीक है। अभी किसी को ऐसे एडमिट होने की ज़रूरत नहीं पड़ रही अभी तक तो, ठीक है। तो ऊपर वाले की कृपा है कि अभी सिचुएशन जो है वो कंट्रोल में है, नंबर ऑफ केसेस बढ़ते जा रहे हैं नो डाउट, लेकिन पता नहीं कब इसका वेरिएंट बॉडी के अंदर से में एकदम से चेंज होना चालू हो जाए, कब ये कुछ नया फॉर्म में आ जाए, वी डोंट नो. इसलिए भी लोगों को डर है, तो ठीक है, लोगों का डरना लाजमी है। मेरे को लगता है कि आईआईटी को थोड़ा सा और क्लियर करना चाहिए, एक वीडियो बना के क्लियर करना चाहिए कि आप अपनी प्रिपरेशन करते रहो, डोंट वरी। लास्ट में हम देखेंगे कि टेन डेज़ जब बचा रहेगा तो क्या होगा। ऊपर से ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उस समय ट्रांसपोर्टेशन वाला जो पार्ट होगा वो कैसे होगा, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन अगर कोरोना बहुत ज़्यादा होता है तो हो सकता है कि रेलवे वगैरह जो पार्ट होगा या फिर ट्रांसपोर्टेशन वाला जो बसेस वाला पार्ट होगा वो भी स्टॉप करना पड़ जाए उस समय में।
तो उस समय में कैसे केयर होगा? क्योंकि अभी अभी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपने घर पे चले गए होंगे, हर जगह के हॉस्टल बंद हो गए, कॉलेज बंद हो गए, हर जगह के। मेरे को लगता है आप लोग के जो ऑनलाइन एग्जाम है वो भी क्या अभी ऑनलाइन एग्जाम क्या घर बैठ के आप एग्जाम दे रहे होंगे, ओपन बुक एग्जाम दे रहे होंगे, तो ठीक है, उसमें तो कोई इशू है नहीं। तो अभी अभी ओवरऑल सिचुएशन ऐसा है कि नंबर ऑफ़ केसेस जो है वो बहुत ज़्यादा है और नंबर ऑफ़ केसेस बढ़ेंगे बोल, बोला जा रहा है, जो रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बोला जा रहा है। तो मेरा बस यही था कि इसको एक महीने डिले कर दिया जाए तो कोई इशू नहीं था। सेम टाइम पे आ, कुछ लोगों का क्वेश्चन ये होगा कि सर एक महीने अगर डिले कर दिया जाए तो इस बात की क्या गारंटी कि एक महीने बाद सिचुएशन ठीक होगी, उस समय नंबर ऑफ़ केसेस अगर अभी से भी ज़्यादा रहे तो हाँ फिर मतलब किसी चीज़ की गारंटी कहाँ है फिर यार। ऐसा अगर सोचोगे तो फिर तो किसी चीज़ की कोई गारंटी नहीं है, फिर तो कल क्या होने वाला किसी को नहीं पता। लेकिन फिर भी हम फिर भी सावधानी तो बरतते हैं, हम केयर तो करते हैं। तो मेरे को लगता है कि स्टूडेंट की जो लाइफ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अभी इतना हम ज़्यादा नहीं सोच रहे because कोरोना बॉडी के अंदर इतना डेंजरस नहीं हो रहा है। आफ्टर इफेक्ट इसके क्या होंगे we don't know. अभी तो मेरे को ठीक लग रहा है कि कोरोना पॉजिटिव हूँ, उसके बाद भी ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा एक दो दिन अनईजी लग रहा था, बॉडी के अंदर अनईजी था मैं। और आ, अभी देखते हैं, लेट्स सी कि क्या होता है करके। एक दो दिन और अभी मैं मेडिसिन मेरी चलेगी, उसके बाद अभी बहुत सारे लोग ऐसे भी बोल सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद कि अरे सर आप क्वारंटाइन में हो, आप वीडियो बनाने कैसे आगे करके। देखो मेरे को क्लियर है, ये मेरा एरिया है, ये जगह मेरी है, मेरा एरिया है, मेरे को एकदम क्लियर है कि मेरे को क्या करना है कर, ठीक है, मेरे को क्लियर है कि मेरे को क्या करना है, ये मेरा एरिया है और मेरी जगह है, ठीक है। क्वारंटाइन ही हूँ मैं, इस जगह पे बैठे बैठे मैं क्वारंटाइन ही हूँ, तो इतना मेरे केयर करने की नीड नहीं है। इतने सारे मेरे शुभ चिंतक और प्यार करने वाले लोग हैं जो मेरा केयर करते हैं, तो कुछ ऐसे लोग जो लोग कुछ क्वेश्चन करेंगे उनको नीड नहीं है क्वेश्चन करने की। मैं बस ये बोलना चाहता हूँ कि कोई स्टूडेंट्स अगर पॉजिटिव है या पॉजिटिव बनता है अभी कुछ दिनों के अंदर में, तो अपनी पढ़ाई उससे अफेक्ट ना हो, थोड़ा सा टेम्परेचर आएगा नो डाउट। मेडिसिन तो सभी लोग कॉमन जो मेडिसिन पूरे इंडिया में सभी लोग खा रहे हैं वो खाना है, बैठ के अपनी स्टडी को ज़्यादा वो नहीं करना है और ज़्यादा सोचना नहीं है, कोरोना के बारे में सोचने की नीड नहीं है। न्यूज न्यूज वगैरह जो है उनको अवॉइड करो, यूट्यूब में कोरोना से रिलेटेड न्यूज़ मत देखो, कोरोना से रिलेटेड वाली बातों को अवॉइड करो। ये ये मेरा सजेशन होगा एक स्टूडेंट कम्युनिटी को। आपके घर में पापा को हो जाए कोरोना या मम्मी को हो जाए या आपको हो जाए, क्योंकि अभी तो सब जगह अभी सभी स्प्रेड हो रहा है। आ, मैं इसलिए टेस्ट कर रहा R T P C R क्योंकि बॉडी में पहली बार कुछ डिफरेंट टाइप का लग रहा था, बॉडी पेन था फुल, इसलिए मैं करवाया। लेकिन मैं फिर भी सजेस्ट करूँगा कि आप एक दिन मेडिसिन खाएं और देखें कि कैसा लग रहा है करके, और एकदम से R T P C R ना करवाएं, ठीक है। जस्ट मेरा सजेशन, एक दिन और चेक करें अपने आप को कि हाँ ठीक है कि नहीं, और फिर मेडिसिन लेते रहें, कोई भी इशू नहीं है। मेरी ब्रदर, मेरी सिस्टर, वो लोग भी अपना मेडिसिन लिए ठीक हो गए, कोई चेक नहीं करवाया R T P C R. तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग मेडिसिन लिए लेकिन R T P C R नहीं करवाया, तो उनको पता ही नहीं चला कोरोना है कि नहीं।
तो अभी क्वेश्चन इज़ दैट कि आईआईटी वाले लोग क्या सोच रहे हैं, क्योंकि पूरे इंडिया की बात है, किसी एक स्टेट की बात नहीं है और स्टेट वाइज एग्जाम होता नहीं है पूरे इंडिया का, और किसी न किसी स्टेट में एकदम रहेगा, जैसे मुंबई वगैरह में, दिल्ली वगैरह में, तो कुछ स्टेट में बहुत ज़्यादा है, लोग अपने घर से तो घर से बाहर निकलेंगे, एग्ज़ाम देने निकलेंगे, तो है ट्रांसपोर्टेशन की भी दिक्कतें होगी, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मेरे को लगता है आईआईटी सोच रही होगी। अभी उन लोगों को एडमिट कार्ड इशू कर देना चाहिए था, क्योंकि गवर्नमेंट का प्रेशर होगा कि भैया अभी आप ज़्यादा क्वेश्चन मत करो, जो होगा देखा जाएगा, अभी एडमिट कार्ड इशू कर दो, ठीक है। बस मेरा फिर भी ये सोचना है कि आईआईटी इसमें से ये ये जो वीडियो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे कि आईआईटी को इस बारे में एक बार और सोचना चाहिए कि स्टूडेंट की सेफ्टी भी उनका उनका ही पार्ट है, उन्हीं के स्टूडेंट उन्हीं के बच्चे हैं, तो एक स्टूडेंट की जो लाइफ है वो गेट के एग्जाम से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। गेट का एग्जाम कंडक्ट कराना एक बहुत बड़ी बात है, आसान नहीं है पूरे इंडिया लेवल पे, और वो भी इस पेंडेमिक सिचुएशन में। यस आई आई अंडरस्टैंड, इस इस बात को मैं अंडरस्टैंड करता हूँ। तो अभी के सिचुएशन में क्या होना चाहिए, तो अभी के सिचुएशन में आईआईटी को इंश्योर करना चाहिए कि आपको अगर कोरोना हुआ तो भी आपको एग्जाम देने को मिलेगा। जो सेंटर होगा वहाँ पे एक दो रूम अलग से क्रिएट किए जाएंगे हर सेंटर में, जहाँ पे आप पॉजिटिव अगर हो, क्योंकि कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो आप आराम से दे सकते हो करके, जिससे कि आप पूरे पब्लिक के बीच में एग्जाम ना दो। नहीं तो ऐसा होगा कि एक व्यक्ति को कोरोना है, किसी को नहीं पता चल सकता कि उसको कोरोना है जब तक कि टेस्ट ना करवाए। कोई व्यक्ति को फोर्सफुली कोई टेस्ट नहीं करवा सकता। और टेम्परेचर क्या कर लोगे, आपको पैरासीटामॉल खाने के बाद तो आप पता भी नहीं कर पाओगे, ऐसे कोई तरीका नहीं है कि आप पता कर लो, है ना, ऐसा कोई तरीका नहीं है। तो मेरे को लगता है कि थोड़ा सा कंफर्ट दिया जाए और बोला जाए इस बात को कि अगर कुछ बहुत इमरजेंसी आएगा तो लेट्स सी, अभी तो हम चाहते हैं कि आप अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन करो और लगभग 30 जनवरी के आसपास और देखेंगे कि सिचुएशन कैसी जाती है, कितना पीक जाता है, कंट्रोल होता है नहीं होता है। ऐसे करके एक प्रॉमिस करके रख सकते हो, स्टूडेंट अपनी स्टडी करते रहो, ऐसे एक मोटिवेशन एक वीडियो दे सकते हो। ऐसा मेरे को लगता है ऐसा करना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट की जो लाइफ है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कंपेयर टू GATE Exam. तो बस मेरा यही था कि देखो मैं भी हूँ पॉजिटिव और ठीक है, मैं भी प्लान कर ही रहा हूँ GATE Exam से रिलेटेड कि क्या-क्या होना चाहिए। आप देख रहे होंगे कि जो मेन चैनल पे वीडियोस आ रहे हैं, तो ये सब प्लानिंग के पार्ट के थ्रू है। मैं बैठ के प्लान कर ही रहा हूँ, लिख ही रहा हूँ, देख रहा हूँ कि क्या होगा करके। मेरी, मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनता है कि GATE ACADEMY टॉप मोस्ट पे रहे, चाहे मैं थोड़ा सा फिट ना भी रहूँ तो भी टॉप मोस्ट पे रहे, उसके लिए क्या करना पड़ेगा। जैसे सुजय सर का चल ही रहा है, एक हज़ार सुबह से पूरे कांस्टेंट लाइव बने हुए, ये बड़ी बात है। एक हज़ार लाइव कांस्टेंट बने रहना पूरे दिन भर, ये बहुत बड़ी बात है, बिग अचीवमेंट है। तो ये गेट, GATE ACADEMY के लिए जो स्टूडेंट लोगों का प्यार है, इसको दो चार लोग मिलके कुछ नहीं कर सकते। एक दो लोग ट्राई करेंगे जो भी कुछ करना है, लेकिन कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि स्टूडेंट का जो प्यार है वो दो चार पाँच लोगों के लोगों से सोचने से, करने से, कुछ नेगेटिविटी क्रिएट करने से कुछ भी नहीं होगा। तो इसके लिए मैं एकदम एकदम पॉजिटिव होप के साथ रहता हूँ कि स्टूडेंट जो कम्युनिटी है और जो हम लोग हैं, जिस टाइप से हम सोचते हैं, देखते हैं, जो हमारा फील फैक्टर है, स्टूडेंट का फील फैक्टर है, yes we will do best.
तो आप भी अपनी प्रिपरेशन करते रहिए, जैसे हम हर सिचुएशन में लड़ते हैं वैसे आप हर सिचुएशन में लड़िए। हमारी सिचुएशन भी पॉजिटिव नेगेटिव होते रहती है, लेकिन हम लगे पड़े रहते हैं, आप लोग भी लगे पड़े रहिए, ठीक है। तो मेरी बेस्ट विशेष है आप लोगों के साथ, जितने लोग भी GATE 2022 के एग्जाम को देने वाले हैं, ठीक है। मेरे लिए भी बेस्ट विशेष कर लेना आप कि मैं भी जल्दी रिकवर हो जाऊँ और मैं भी जल्दी मैदान पे आ जाऊँ बोला, ठीक है। तो मेरी भी नीड होगी मैदान पे फाइट, फाइटिंग मोड की, फाइटिंग स्पिरिट की। तो ठीक है, मैं आता हूँ बोला और कुछ अच्छी चीज़ों के साथ फाइटिंग मोड में आता हूँ। और मैं भी वेट कर रहा हूँ, चार पाँच दिन से कुछ यूट्यूब में नहीं हूँ तो बड़ा अजीब लग रहा है, घर में हूँ तो मैं। बट ठीक है, साउथ की मूवी को थैंक यू कि मैं साउथ की मूवी वगैरह देख रहा हूँ और वो लोग बहुत ही गुड फील फैक्टर क्रिएट करते हैं। तो ठीक है, अभी टाइम तो ऐसे ही जा रहा है और प्लानिंग में जा रहा है मेरा टाइम। तो फाइनली आप लोग को ऑल द बेस्ट, अपनी प्रिपरेशन करते रहे। किसी भी सिचुएशन में घर का कोई भी कंडीशन हो, पॉजिटिव कोई हो, आप पॉजिटिव हो, एकदम रिलैक्स रहे। ऐसा मन सोचे कि मेरे को पॉजिटिव हो गया, मेरा क्या होगा, अब तो मेरी स्टडी नहीं हो पाएगी। होगी भाई, स्टडी होगी, होगी, मैं जानता हूँ स्टडी होगी, मैं हूँ तो मैं जानता हूँ स्टडी होगी, ठीक है। सोलह घंटे की जगह बारह घंटे होगी, लेकिन होगी स्टडी। एक प्यारी सी नींद ले, बैठ के पढ़े, है ना, आराम से अपने रूम में रहे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, है ना। कोई भी ऐसा कोई बहुत बिग ऐसा नहीं है कि कुछ ऐसा हो जाएगा एकदम। क्वारंटाइन भी ऐसा भी नहीं है कि किसी को देख लोगे तो कुछ हो जाएगा, है ना। ट्राई करें कि सर्दी खांसी ना हो, बस इतना ध्यान रखें आप। तो चलो ठीक है, मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ में, और मैं भी बस वेट कर रहा हूँ मैदान में आने के लिए, और आप इंजॉय करोगे फिर जब मैं भी कुछ अच्छा फाइट करने वाला हूँ, ठीक है। <laughs> चलो okay, thank you, love you all.